हरे सिव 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 भन्ने बानिबसाई देव तिम्रो धम्मा आउचु प्रभु बाटो देखाई देव सिव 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 भन्ने बानिबसाई देव तिम्रो धम्मा आउचु प्रभु बाटो देखाई देव समाध्रनी उबंदनी भक्त जनहरो आज स्वस्थानी ब्रत कथाकव हमी चैटों दिवस्था प्रवेश गईरी शके काछों आज हमीले चैटों अध्यायलाई स्त्रवण गर्न गई राखे काछों भागवती स्वस्थानी को महिमाले परिपुर्ण भायगो यो देव्य प्रसंगमा तु हिर्दय विदारग सती देवी को दिहत्याक को कथाहनी आज स्त्रवण गर्न गई राखे काछों देश्त था विदेश्मा रहेरपनी आपनो धर्म संस्कृति पत्ती सधैव प्रेम गरेर अगाडि बड़ी रहनो हुने संपोन भक्त हरु माथी भगवती स्वस्थानी आमागो धेरे भन्द धेरे ग्रिपागो वर्षाव हुस् मन्नि कामला का सात्मा आउनो हुस् प्रार्थान बरों तेस्वची कथाहना प्रवेश्वादने छों ओम स्री गने सायनमह यम ब्रम्मा बरुणेंद्र रुद्रमरुतह स्थुन्वंति दिभ्यै स्थवैर बेदैही सांग पदक्रमो पनिशदैर गायंधियं सामगाह ध्यान वस्थिततत गतेन मनसाः पश्यंधियं योगिनों यश्यान्तम्न विदुह सुरा सुरगणा देवायत स्मै नमहा श्रीमा चन्न चर्चितो ज्वलबपुह सुक्लांबरा मल्लिका माला लंकृतकुंडला प्रविलसं मुक्तावली शोभिता सरवज्यान निदान पूस्त गधरा रुद्रक्षिमा लाकरा वाग्देवी बदनाम्बुजे वसतुमे त्रैलोक्यमा ताचिरं मुकं करोति वाचालं पंगुम्लंग यते गिरिं यत्कृपातम हम बंदे परमानन्द माधवं नमु भगवते तस्मै व्याशाया मित तेजसे यश्य प्रसादा द्वक्षामी नारायेन कथा मिमां नारायनम नवस्कृत्य नरंचहिव नरोतमं देविं सरश्वतिं व्यासं ततो जय मुधिरेत ओम्स्री मन्माह गणादी पतय नम स्री सरश्वति देव्ये नम ओम्स्री वेद व्यासाय नम ओम्स्री मन्नारायनाय नम ओम्स्री साम्वसदा सिवाय नम ओम्स्री गुरुचरण कमलिभ्यो नमो नमः कुमार्जी आज्या गर्ण होंचा ये अगस्ते मुनी येस्तो किसिम संग मैले तिरपुर दाहा हजुर का समक्षेमा स्रवन गराएं अवा के सुन्य एक्ष्या चा येस्तो सुनी अगस्ते मुनी बिन्ती गर्ण होंचा एक कुमार्जी दक्षे प्रजावपति का त्यत्तिस कोटी कन्या त्यत्तिस कोटी देवताले विवाह गरे सती देविललाई विष्न भगवान को छलले सिवजीले प्राप्त गर्ण होई तेश पची सती देविकु मृतु के कारणले भईओ त्यो सवै विशैमा सुन्नी एक्षा सभगवन मलाई बताई वक्षन होस येस्तो आग्रहा गरेको सुनी कुमारजी भन्न होन्छा हे मुने एक दिन दक्षे प्रजावतिली यवटा यग्यगर्न एक्षा गरे रधेरे समय बिद्धे जादा अवतु यगिगर्ने एक्षा अत्यनत बलवान भयर आयो अवगरी छाड़्चु वन्ने उनकु मन्मा निष्चे भयर संपूर्ण सामागरी तयार गरी अनि महादेवर सती देवी बाहे अरुच्वरी ज्वाईर ब्रह्मा विश्नु आधी समस् यग्षा गंदरव किन्नर नाग द्यत्य अफसरा दसदेख भाल लाई निमंत्रणा गर्न पठाव भन्ने आपना स्वामी को आज्या पाई बिरण हीले सम्पूर्ण सामागरी अर्थात स्रिमतिले सामागरी सामबुण तयार पारी महादेवर सती देवी बाहे सबै छोरी ज ब्रह्मा विष्णु यक्षेर कंदरव किन्नर द्यत्य नाग अफसरा दसदेख भाल हरु लाई निमंत्रणा पठाव दिभाईन। यथा योग्य सेव सतकार गलेर राखे सुधिन अर्थात रामडो दिनी एग्यारम भयो त्यो अश्च्व मेद एग्ये कस्तो हो बने नंदी भ्रेंगी ततु सष्टी योगिनी भूत प्रेत पिचास प्रमत गण सैद्भै इस्त्री मादेप बस्द जस्तु सभा होंच तेस तेत्तिस कोटी च्वरी ज्वाईर ब्रह्मा विष्णवाधि देवता रिशी यक्षे गंद्रवक्किन अर्द दैत्य नाग अप्सरारू नाना बस्त्र अलंकार पहिरी उभन्ध उराम्री उभन्ध उराम्री भै नाजगान गरी मंगल को निमिक्त सुवर्णमय कलस्षित अश्वमेद यग्यगर्दा श्वभायमान देखियो तेसरी अश्वमेद चली रएको बखतमा नारद मनिले को आये को आये नन भनी आशन बाट उठेर चाराई तिरहरन लागें दक्षेका त्यत्तिस कोटी कन्या ब्रह्मा विष्णु प्रवरति सकल देवता रिशी अंदरवकिन्नर नाग अफसरादी आदी सवै सवैलाई देखे तर महादेवर सतिलाई नारद मनिले देखनु भायना बिना महादेवको योज दक्षे ये प्रजापतिको यग्यें कसरी पुर्ण होला कि ये कारण हो निंता पठावना पो बिर्षेका होनकी अथबा कुनै पुनी कारण छकी बन्ने मनमा तरक गरदै तुरुंत त्याहावाट अंतरधान भै कैलास परवत्मा नारद मुनी जानु भयो तेसे बेला उता महादेवले सति देविले हे प्रिये आज आमीज दुबाई जाना जुआ खेलं पासा खेलं आव बन्नु भयो सतिले हवस्मनी पासा लयायिंद्र दुबाई जाना प्रेम साध जुआ खेलं लागे हेवल खेल महां सति देविले सिवजि लाई जितनु भैरस्मी गिज्यो लाग नु भयो औरεις सिवजी जुँक्दर जोली थापनु भयो त्योपनी सति देविले जितिन और्ना ना गृरुपी गहना थ आपनो भयो तियो पनी जेतिन तेसे ही वेला दक्षे को निम्त पायर देवता दानव यक्षे किन्नर बिमान मा बसेर गई राखे का थिए ही। ती निहरोलाई देखेरा सती देविले स्वामी सिता ती विमानमा बसेरा जाने कोहन आग्या होस्मानी स्वधिन रमाहा देविले ती मिलाई केको धन्दा पर्यो केको चिन्दालीन पर्यो आपनो कांगरा भंदा सती देवि चिन्ति द्वायरा माति ती रनाई हेरी रईन अनी सिवजी ले हासेरा मोखुट थाकनो भयो त्यो पनी सती ले जितिन ते सरी निकाई पल्टा हारे काले सिवजी केई पनी न भनी हासी रहनो भयो भगवान संकर ले जानी जानी सती देवि ले जिताई रखनु भयो थियो कारण के यत भन्दा उताति रा मन न जाओस इनी प्रसन न भायरा यताई भोली राखन मने रा भगवान ले लिला गड़ी रखनु भयो थियो अनी सती देवि ले बिन्ति गरिन हे स्वामी हजर का सभिवस्तु मैले जिती सकें अवक्य थापन होंच लव थापनु होस्त भनी अनी सिवजीले अवमा आपनो अंग थाप्दोचु भन्नु भयो तव सती देविले हात जडेर बिन्ति गर्नु हयो हे स्वामी हजर को अंग अगी पनी पसी पनी मेराई हो यदी मैले हारे भने हजर को अंग को साटो कुनकुरा टक्राउंली यो संपोन ब्रहमांड हजर को अंग को साटो दीने मेरो विचार मा अरुकु नई बस्तु छाइना फेरी हजर को अंग जुआ खेली जेतेर आपनो बनानु पर्ने कनी कैई आवसेक्त देख दीना जुन दिन मेरा पिता माता ले तील को साट हजर का हात्मा राके दिये का थी तेशे दिन देखी हजर को अंग मेरो र मेरो अंग हजर को भाईशा क्यो यस्तमा संका चाइना र हजर ले आपनो अंग थापनो पर्दाईना सति देवी को यस्तो इस्निहयुक्त प्रेमयुक्त बचन सुनेर महादे प्रसन भै धन्ने तिमी भनेर जुह खेलन साडी मिठा मिठा बारत गरेर कैलास्मा बसे रहनु भाय को थियो तेशे इवेला नारदमनी पुगेर सतीर सिवलाई साष्टंग दन्नवत प्रणाम गरी हात धुडेर उब्बी रहनु भैयो स्री महादेव कस्ता हुनुँच बनी जटाको मुगड बनाई बाग का माला को पट्टु का कसे का हात्ति को छाला वडे का सरवांगमा भस्म लेपन गरी इस्थान इस्थान मा सर्पका गहना लगाई घाटी मा नरम नमाला पहरी सती देविलाई काख मा लियर कोटी सुर्य जाई तेजले ज्वाजले मान भै नंदी भ्रिंगी भूत प्रेत डाकिनी साकिनी द्वारमा राखेर प्रमत गण सैद भैराखेका स्री महादेव लाई नारजले देखेर हर्षमानी बारंबर चरणमा गिरी दंडवत गर्दा भै है शरी नारजी ले भक्ती गरेको देखेरा मनमा अनुद माने श्री महादेवले आग्या गरनु भयो है मुनी तिम्रो भक्ती देखेरा मा प्रसन भये जे इच्छाच बरमाग तब नारजी कही भन्न न सकी उबिरहनु भयो तब किये काम परेरा यहां आयो भन यती सिवजी को आग्या भय को सुनी श्री नारजी ले हात जोडेर भन्न लागनु भयो है संभो अबमग अरुक्य बरमागों हजर को भक्तीम मेरो चित सदैव लागी रहोस यही महदुर संग वर्दान मागदसु यही स्वर मावने कारण की हो बने दक्षे प्रजापतिले अस्वध एग्य गर्दा तिनही लग्क देरता यक्षे गंद्रव किन्नर दनित्य नाग अस्टवसु बसिष्टादी रिसीर ब्रह्मा विष्णु एवं दसदीकपाल सैत सबै एग्य स्थलमा आहेकासन मैले एग्य स्थलमा प्रदक्षिनागरेर हेरदा केबल हजर दमपत सति देवीर हजर लए देखी नर एग्यका मुख्य भक्ता करता गन फलदाता हजर लए किना डाके नन भनी आस्टरे लागेर मत्य कुरा बिंती चड़वन आये कहुं ए गवरी शंकर इसको अर्थ केई गुजन सकी न भनी नारत मुनिले बिंती गरे को सुनी सति देवीले आ अत्यंत अपमान गरे को ठानी स्री महादेव सित बेंती गरिन हे जगतिश्वर नारैन प्रगृती तेति सकोटी देवता यक्षे गंद्रव किन्नर नाग दैते अप्सराहरूरा मेरा सवै बहनी हरूलाई डागदा आमी दुई जानलाई मात्रै किना डाकेनन बंदै बिस्म अखा बाट आशु बगाइन र मलेनु मकभाय की सति देविलाई सिवजीले आग्या गर्ण भयो हे प्रिये तिमी दुखानना मान कीना भने तिमी नरुचाय की छरी मन मन परेको ज्वाई डाकेनन तक की भयो यसकुरामा हामीले आपन अपमान माननु परदैन तिम्रो सिको यग्यामा गयरापो हामिले की पाउनु छर नगाय पनी की होला भनी धेरै प्रकारले समझाउंदा पनी नमाने र हे स्वामी तेस्त्व आग्या नहोस मलायतियो अश्वमिदे की हेरने अत्यनत इच्याच आग्या भय नारसित गई एक पटक हेरेरा मात्राउने थीए प्रभु भने रा अत्यनतरी जिद्धी गरी महादेव का चरण मा सतिदेवी पर्न भयो अनी जगदिश्वरले फेरी भन्न भयो हे प्रिये यस्तो हठ नगरा किनकी विशेश गरेरा तिमी आपनू साभी मान मरहे की तिहां अपमान होला भागवान संकर सरवत्र जाननु हों अने किसिमले बुजांदा पनी नमानिकन नारत का साथ लागी कैलास बाट सतिदेवी प्रस्थान गरिन पिता को यगे स्थल्म पगेरा आदर साथ माता पिताला धोग दी सारे चित्त दुखाई आखा भाटा आशुका धारा बगाई मंगल वचन बोलिन हे माता हे पिता हज तो ठुलो एग्यमा पनी मलायकी ना सुचाना दीनु भाई ना के मा हजर हर की छोई होई ना मैले के अपराद गरें अथवा मेरा स्वामीले हजर को के बिराम गरे दिनु भायो आग्या हवास विष्णु प्रवेत्ति त्याति स्कोटी देवता यक्षे गंदर वक्किन पस देखपाल इस्त्रित पुरुस्चाल सवय डाकेर केवल हामी दुई जना लाय मात्र किन डाकनु भायन फेर यग्यका करता धरता माहादेव ने हुन हुन्छ उनि बिना हजर को यग्यक चरी पुर्ण हला यग्यको फल दिने पनी उहाने हुई भाख्षिन चा देवता प पनी उहा नहीं होई बक्सीन छां महादेव बिनाई गरेको यग्जी निश्फल हुन्छ भनेरा जाननु पर्दा छां यग्जी करता न भयको यस्तो असुद्ध यग्जी किन आरंभ गर्नु भयो यसली हजुर हरुको कदाबी जय हुने छाई न श्री महादेवला तुरुंत अनि मात्र यग्जी को उदेश्चे पूर्ण हुने छां इच्छित फल प्राप्त हुने छां ये पिता संकरला असंकर गरे थालनु भयको यो यग्जी संकर न भयके ना पने पूर्ण हुन्छ कि यो ब्रमान न मा कोई कताई फेरे दुईटा संकर वसंकी ये दी छन्मने मा आग्या होस फेरी मेरो स्वामिला नडागे को कारण की हो एपिता हे माता मलाई भन्नो होस अनि सती देविले भने को सुनी दवसे ब्रजावती भन्न लागे हे पुद्री तमनमा दुखा नमान तेरोपती भलानात यो यग्जेमा डापनी योग्ये छाई न की नगी तेत्तिसकोटी देवता येच्छे गंद्रवन नागा अधी अनेक रंग बिरंग का बस्तरार मडी माडिके का अनेक अपुर्व गहना हरुले सज्जित भै स्रिखंडा अधी स्वगंदित बस्तु लेपन गरी अनेक थरिका मंगल यात्र गरी गंद्रव द्वारा गीत्र अप्सरा हरुको नाच आदेले सुबित भैको येकिमा देखद गिन लाग दो त्यों महादेव लाई कसरी डाकने हे सती तिरो सामी के ढंग को छा दिहामा खरानी घशी कमर मा बाक को छाला बादी हात्ती को छाला ओडी बीस भांग धतुर खाई राता राता आखा पारी जस्तो मन लागे उस्ते नाची सर्वको गहना लगाउने जटाको मुकुड कस्ने मुण्णवाला पहरी दाया हातले दमर बजाई बाया हातले तिरसुल समाई भूत प्रेत आधी अगी पसी लगाई दिगंबर मतवाला जस्ताई जहां पाय उई पाव राखी लाज नमानी हिन्ने तियो निरलत जलाई ये सेग्यमा कसरी डाकू किन भने देवकन्या नागकन्या गंद्रवकन्यार तेरा सभय तियाहा 33 कोटी देवताहरूले स्वयमान येस्तो पवित्र यग्यस्थल्मा तेस्तो देखद्य असभाव हुनेर गिन्लाग दो तेरो स्वामी लाग पसरी डाकू बने न डाके को हो फेरे ताला मात्र डाका भने उपनी पसी लागेर आउला भने ताला पेनी डाकन्या शकी फेरी स्रिष्टि स्तिति संहार गर्ने महादेव हुन्र यग्य को फल दिने पनी उने हुन भनिस त्यो कुरा हुई न त्योत बहुला मात्र हो यग्य करता स्री नारायन हुन स्रिष्चि करता CC में ब्रह्मा वुएन, इस्तितिर संहार करता नारयन महअविष्णु हुएन। तियो महादेव जहता हुएन नाढगेर मेरु एग्य कषरे अपुर्ण होला। तेरो स्वामी महादेवलाय तो कसाय गरे पनी मन डाग दै डाग दीन, बलाउ दै बलाउ दीन, तिसले मेरो यग्यमा क्य वर्दान दीन सक्षा। तिसकोटी देवता ब्रह्मा विष्णु स्वयम उपर्ष्थित सन्वनी, दाउचे प्रजापतिले जगदिश्वर महादेवलायी, सुद्र बचनले नाना प्रकारले, गाली गर्यो निंदा गर्यो, यो सुनेरा मले सहन नसकी, राता राता आखा पारी, क्रोदले नाको जस्त लाम सास फेरी, सुष्के राहल दै, दारा क्युटी जुरक्क उठेरा, भुमी मा लात्ताले हानी, स्वामी कु निंदा गरेको संजी, चित्तले सहन नसकी, छाती मा मुड किले हानी, सीब, सीब भन्दै, स्वामी कु नाम उच्चार्ण गरी, यग्यकुंडा मा हाम फाले, प्राण छाण दिभैं, अने हिमाले परवत की इस्त्री, मिनकाको गर्वमा, बासलिन पोगेंडर, आर्कु जन्म गर, पार्वति भैर जन्मलीन भन्ने सम्न का था, नारायेन हरी, हरी, इति स्रिस्कन पुराणे के दार खंडे माग महात्मे, कुमार अगस्ते संबादे स्रि अध्याया, सब एलाद जडों, ओम उपनायतु मंगलंवह, सकल जगन्मंगलालाया स्रीमान, दिनकार किरण निवोधित, नवनलीन दला इवेक्षण क्रेष्णह, काले वर्षत प्रजन्यह, पृतिवी सस्य सालिनी, दिस्वयम्छो भरहितो, ब्रामणाह, संतु निर्भया अपुत्रह, पुत्रिनह, संतु, पुत्रिनह, संतु, पोत्रिनह, निददनह, सदना, संतु, जीवंदु, सरदाम्सतं, तत्रै भगंगा, यमुनाच तत्र, गोदावरी सेंदु, सरस्वतीच, तिरथानि, सरवाणि, बसंति, तत्र, यत्राच तो, दार, कथा, प्रशंग या कुंदेंदुतु सारहारधवला या सुब्रवस्त्रावृता या बीडा बरदंडमंडितकरा या स्वैतपदमासना या ब्रह्माच्चुत संकरा प्रगृति भिर्देवैही सदावंदिता सामाम पात्तु सरस्वति भगवती नीशेश जाध्यापहा काये नवाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मनावा प्रगृति भावत करोमी अध्यत्सकलं परश्मे नारायनायेति समर्पयेता बोलिये स्री स्वस्थानि परमेश्वरी कोजे साम्भ सदा सिव भगवान कोजे स्री नारायन भगवान कोजे सती शिव भगवान कोजे सुन्य सुरत हरु कोजे न सुन्य सुरत हरु कुपनी जे आजको आनंद कोजे वैदिक सत्य सनातन हिंदु धर्म कोजे ओम्नमु पार वतिपते हारा हारा महदेव संभो दुख हारा रोग हारा कष्ट हारा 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 महदेव संभो सबै माथी भगवान साम्ब सदा सिवको सदैव क्रिपारै रहोस सबै का सुब मन कामन हरु परिपूर्ण हों मन्ने कामनका साथमा वली हमी सप्तमा ध्यायको दिभ्य कारुणिक प्रशंग लियेर उपस्तिधुनेशों जसले हम्लो एर दयलाई एकदम इस्वर्श गर्नेशा, तेत्रो दिभ्य लिलाःमी आजा, तिस्तु दिभ्य लिलाःमी स्रबन गर्नेशों भन्दै, आजाको भगवान्त स्रणमार्पन गर्दशु, ओम् नमहां सिवाया.